Hello friends, Swarra's sweet delights में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की रेसिपी है kacchi dabeli और ये बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलो शुरू करें ये रेसिपी। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, नीचे बेल बटन है उसे क्लिक कीजिए जिससे आपको नए नोटिफिकेशंस मिल जाएंगे। सबसे पहले हम dabeli का मसाला बना लेंगे और पैन में मैं डालूंगी एक टेबलस्पून धनिया के बीज। धनिया के बाद हम डालेंगे एक टीस्पून saunf और आधा टीस्पून जीरा। यहाँ पे मेरे पास तिल है एक चम्मच, ये मैंने काले तिल लिए हैं। अगर आपके पास सफ़ेद तिल है तो आप सफ़ेद तिल का इस्तेमाल कर सकते हो। एक टीस्पून है ये। चार लौंग है, सात से आठ काली मिर्च के दाने हैं, एक तेज पत्ता। यहाँ मेरे पास है चक्री फूल, ये मैंने आधा ही लिया है, उसे हम डालेंगे। और ये दालचीनी का टुकड़ा है और उसे भी हम डालेंगे और इन सबको हम अच्छे से भून लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। हमारे ये मसाले अच्छे से भून गए हैं, इनका कलर हल्का सा चेंज हो गया है। दो से तीन मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है और अब हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें हम अच्छे से ठंडा कर लेंगे। हमारे ये मसाले ठंडे हो गए हैं और इन्हें हम मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसमें हमें मसाले डालने हैं। यहाँ पे मैं डालूँगी एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ये तीखेपन के लिए है। और यहाँ पे एक टीस्पून मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालूँगी, ये कलर के लिए है। आधा चम्मच इसमें मैं डालूँगी amchur पाउडर, आधा चम्मच इसमें हम डालेंगे काला नमक, इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच चीनी और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। हमारा ये dabeli masala तैयार है और इसे अब हम एक बोल में निकाल लेंगे और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर भी कर सकते हो। अब यहाँ पे हमें लहसुन की तीखी चटनी बनानी है, तो उसके लिए मैंने लिए है पंद्रह से बीस लहसुन की कलियाँ, उन्हें हम मिक्सी जार में डालेंगे। दो टेबलस्पून मैंने मूंगफली ली है, उसे मैंने सेक लिया है और छिलका निकाला है, वो भी हम इसमें डालेंगे। यहाँ पे मैंने लाल मिर्च ली है, उसे मैंने पानी में भिगो लिया था, गर्म पानी में एक पंद्रह से बीस मिनट के लिए, उसे हम इसमें डालेंगे। इसके बदले आप डायरेक्ट लाल मिर्ची का पाउडर भी इसमें डाल सकते हो।
अब इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच नींबू का रस। इसमें मैं डालूँगी एक चुटकी काला नमक। स्वाद के लिए हमारा रेगुलर नमक। और इस चटनी का कलर अच्छा लाल आने के लिए इसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसमें अब मैं एक चौथाई कप पानी डालूँगी और इसे अच्छे से पीस लूँगी। हमारी ये चटनी तैयार है, आप देख सकते हो। और इसमें आप पानी थोड़ा ऐड करके चटनी वाली कंसिस्टेंसी बना सकते हो, बिल्कुल ऐसी। इसे अब हम एक बोल में निकालेंगे। हमें मीठी चटनी बनानी है तो उसके लिए हमें चाहिए होगा गुड़। इधर मैंने दो से तीन टेबलस्पून गुड़ लिया है। आप आपके स्वीटनेस के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो गुड़ को। फिर यहाँ पे मैंने इमली ली है और एक नींबू के इतनी इमली हमने ली है यहाँ पे। और यहाँ पे मैंने लिए हैं पाँच से छः खजूर, उसकी मैंने बीज निकाल ली है। और इसमें हम डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा काला नमक और एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा का पाउडर। और इसे हम गर्म पानी में भिगो देंगे थोड़ी देर के लिए। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इमली खजूर की चटनी की लिंक भी दी है, वो आप चेक कर सकते हो उस वीडियो को भी। यहाँ पे हमारा ये खजूर इमली का मिक्सचर तैयार है। पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं, ये अच्छे से भीग गया है और इसे अब हम मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। इसमें मैंने पहले ही नमक डाल दिया था एक चुटकी, तो हमें सिर्फ इसे पीस लेना है अब इसी पानी के साथ। हमारी ये खजूर इमली की चटनी भी तैयार है, मीठी वाली, और उसे भी हम बोल में निकाल लेंगे। यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर रखा है और यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच तेल। सबसे पहले हम मसाला पीनट्स बना लेंगे। अब इस पैन में एक चम्मच ये dabeli masala मैं डालूँगी, एक टीस्पून, और उसी में हम डालेंगे मूंगफली। इसमें हमें सिकी हुई मूंगफली डालनी है। यहाँ पे मेरे पास पहले ही थोड़ा मसाला मूंगफली थी, ये प्लेन मसाला है, तो आप जो घर पे हम सिकी हुई मूंगफली लेते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हो। इस मसाले में हम ये डालेंगे और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे dabeli masala जो है इस मूंगफली में अच्छे से कोट हो जाएगा।
आप इसमें चाहो तो थोड़ी सी चीनी मिला सकते हो, लेकिन इस मसाले में पहले ही मैंने चीनी डाली है और मुझे ज़्यादा मीठा नहीं चाहिए, इसलिए मैं चीनी स्किप कर रही हूँ। और ये हमारी मसाला मूंगफली तैयार है, इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। सेम पैन में जिसमें हमने ये मूंगफली सीखी थी, उसी में मैं तेल डालूँगी। यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून तेल डाला है। इसमें अब मैं डालूँगी दो चम्मच Dabeli Masala. आप Dabeli Masala कम ज़्यादा कर सकते हो आपके स्वाद अनुसार। इस दाबेली मसाले में काफ़ी गरम मसाले हैं तो कई बार ये स्पाइसी भी लगता है, तो इसके लिए आप इसे आपके हिसाब से क्वांटिटी आप इसकी कम ज़्यादा कर सकते हो। और जितना आपने पोटैटो लिया है उस पर भी ये मसाला की क्वांटिटी निर्भर होती है। और अब इसी में हम डालेंगे ये इमली और खजूर की चटनी। दो टीस्पून मैं डालूँगी और हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सभी को। अब यहाँ पे मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिन्हें मैंने उबाला है और उन्हें मैंने मैश किया है और हमें अच्छे से मैश करना है, इसमें कोई भी बड़े चंक्स नहीं रहने चाहिए। और इस उबले आलू को हम इसमें डालेंगे। हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, पर हमें इसे राइट कंसिस्टेंसी में लाना है तो इसमें हम पानी डालेंगे। यहाँ मैं अभी करीबन आधा कप पानी इसमें डालूँगी। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और दोबारा हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैं और दो टीस्पून इमली और खजूर की चटनी डालूँगी टेस्ट के लिए। जैसे मैंने पहले कहा था, आप चटनी और मसाला आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा इसमें कर सकते हो। हमारा ये मिश्रण तैयार है। इस मसाले को हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे। हमारी सारी चीज़ें यहाँ रेडी है। हमारा dabeli का मसाला, फिर यहाँ है पोमोग्रेनेट, अनार के दाने, मसाला सिंग, धनिया पत्ता, थोड़ी सी सेव, ये ऑप्शनल है, और हमारी लहसुन की चटनी तीखी वाली, और ये इमली और खजूर की चटनी। हम इसे असेंबल करेंगे। सबसे पहले इस पे हम डालेंगे बारीक कटा प्याज। अब इसके ऊपर हम डालेंगे ये मसाला सिंग थोड़ा सा। इसमें हम डालेंगे थोड़े अनार के दाने।
अब इसके ऊपर हम डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट, या आप सादा नारियल भी डाल सकते हो। अब इस पर हम डालेंगे ये सेव थोड़ी सी, और सबसे लास्ट में हम डालेंगे हरा धनिया। हमारा dabeli का ये स्टफिंग पूरी तरह से तैयार है। अभी बस हमें dabeli बनानी है। अब यहाँ पे मैंने पाव लिया है और उसे हम कट करेंगे बीच में। अब इसमें हमें चटनी लगानी है, लहसुन की चटनी, आप जितना तीखा पसंद करते हो, और इमली खजूर की चटनी। अब ये जो हमारा तैयार मसाला है उसे हम इसमें डालेंगे। अच्छे से हम भर देंगे इसे। और इसे आप ऐसे भी सर्व कर सकते हो या इसे आप बटर में फ्राई भी कर सकते हो। तो हम इसे अब बटर में फ्राई करने वाले हैं, जिससे इसका स्वाद और बढ़ जाएगा। पैन में हमने थोड़ा सा बटर डाला है और इसे हम दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे। हमारी ये dabeli फ्राई हो गई है और देखो आप अच्छे से, और इसमें साइड से भी हम थोड़ा सा ये पीनट्स, ऑनियन और सेव लगाएंगे, जिससे वो दिखने में और अच्छी लगेगी। और हम इसे सर्व करेंगे। हमारी ये kacchi dabeli तैयार है और बहुत ही आसान सी रेसिपी है। बिल्कुल आप इसे घर पे इजीली बना सकते हो। तो इसे आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।